ये चीज़ तो निश्चित है कि आरपीएससी दोबारा इस भर्ती परीक्षा को आयोजन करवाएगी। नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, Online Sarthi के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि 25 अक्टूबर 2024 को राजस्थान लोक सेवा आयोग ने एक अधिसूचना, एक प्रेस नोट जारी करके ये बताया कि EO RO भर्ती परीक्षा जो 2023 में आरपीएससी द्वारा आयोजित की गई थी उसको कुछ कारणों से रद्द कर दिया गया है और इसके स्थान पे एक नई भर्ती परीक्षा का आयोजन EO RO पदों पर भर्ती के लिए आरपीएससी द्वारा 23 मार्च 2025 को करवाया जाएगा। तो उसमें एक सबसे बड़ा प्रश्न ये है कि जिन लोगों ने उस समय जब भर्ती का नोटिफिकेशन निकला उस समय आवेदन किया, क्या केवल उन्हीं लोगों को 23 मार्च को आयोजित होने वाली भर्ती परीक्षा में सम्मिलित होने का अवसर दिया जाएगा या नए विद्यार्थियों को भी शामिल किया जाएगा? जो विद्यार्थी ये चाहते हैं कि आरपीएससी फिर से इस भर्ती परीक्षा के आवेदन शुरू करें और नए लोगों को भी मौका दें ताकि उनको भी इस कंपटीशन में शामिल होने का मौका मिले। देखो, इस मामले में दो राय रखी जा सकती है। पहली ये है कि जो विद्यार्थी इस परीक्षा के कैंसिल होने के बाद नए जुड़े हैं, जो ग्रेजुएशन कर चुके हैं और जो इस भर्ती परीक्षा के लिए पात्र हो चुके हैं, उनका भी एक वैलिड रीज़न है कि उनको भी इसमें शामिल किया जाए। और कुछ ऐसे हो सकते हैं विद्यार्थी जो ये कहेंगे कि अगर आवेदन प्रक्रिया को आगे बढ़ाया गया तो भर्ती परीक्षा के स्थगित होने या आगे बढ़ने के भी चांस है। तो दोनों तरफ से मैं उन सभी विद्यार्थियों को संबोधित करना चाहता हूं कि यदि आप चाहते हैं कि इस भर्ती परीक्षा में नए लोगों को भी शामिल किया जाए और आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो अपनी तैयारी जारी रखें। जो भी विद्यार्थी हित में मांग होगी, जो भी विद्यार्थी हित में फैसला किया जाएगा सरकार की तरफ से, ये चीज़ तो निश्चित है कि आरपीएससी दोबारा इस भर्ती परीक्षा को आयोजन करवाएगी और ये ये लगभग तय है, निश्चित है कि 23 मार्च 2025 को आरपीएससी द्वारा ये भर्ती परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। तो आप इस भर्ती परीक्षा की तैयारी कैसे कर सकते हैं और हम जो Online Sarthi का प्लेटफॉर्म है ये आपकी इस भर्ती परीक्षा की तैयारी में कैसे मदद कर सकता है, इसके बारे में मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे दे रहा हूँ। सबसे पहले हमारा एक टेलीग्राम चैनल है सारथी डॉज के नाम से। इस टेलीग्राम चैनल को मैं आप चाह मैं चाहता हूं कि आप सब लोग इसको ज्वाइन करें। हम इस टेलीग्राम चैनल के माध्यम से EO RO भर्ती परीक्षा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपके सामने लाते रहेंगे। इस भर्ती परीक्षा का जो भी पाठ्यक्रम है, सिलेबस है, उसमें जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक दिए गए उन टॉपिक से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी आपके समक्ष लाने का कार्य इस टेलीग्राम चैनल के माध्यम से हमारे द्वारा किया जाएगा। इसमें हम कुछ पीडीएफ शेयर करेंगे, कुछ क्वेश्चंस भी हम शेयर करेंगे जो आपकी इस भर्ती परीक्षा की तैयारी को और बेहतर बनाने में मदद करेगा। तो आप सभी से निवेदन है कि इस टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें और नियमित रूप से इस टेलीग्राम चैनल को देखते रहें ताकि हमारे द्वारा इस भर्ती परीक्षा से संबंधित कोई भी जानकारी जो इस टेलीग्राम चैनल पर दी जाती है आप उसको मिस नहीं करें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अब मैं थोड़ा सा उस प्रेस नोट के बारे में बता रहा हूँ जो 25 अक्टूबर 2024 को आरपीएससी ने जारी किया है। इसमें लिखा गया है कि आयोग द्वारा दिनांक 14 मई 2023 को आयोजित की गई राजस्व अधिकारी ग्रेड सेकंड एवं अधिशासी वर्ग ग्रेड फोर्थ परीक्षा 2022 स्वायत्त शासन विभाग निरस्त कर दी गई है। उक्त परीक्षा का आयोजन अब दिनांक 23 मार्च 2025 को किया जाना प्रस्तावित है। ये महत्वपूर्ण जानकारी इस नोटिफिकेशन के माध्यम से दी गई है, इस प्रेस नोट के माध्यम से दी गई है। मैं आपके साथ इसका एक रूपरेखा शेयर कर रहा हूं कि हम किस तरीके से आपकी इस भर्ती परीक्षा की तैयारी में सहायक सिद्ध होने वाले हैं, योगदान देने वाले हैं। जैसा कि आप पीछे स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो EO RO भर्ती परीक्षा का जो सिलेबस है वो दिया गया है। इसमें दो भाग है, एक है भाग अ जिसमें जो 80 अंक का है और जिसमें राजस्थान कला संस्कृति एवं इतिहास, राजस्थान का भूगोल, राजस्थान एवं भारत की राजव्यवस्था और समसामयिकी से जुड़े हुए टॉपिक इसमें दिए गए हैं। इसके साथ साथ जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, जो इस भर्ती परीक्षा के लिए जिन पदों पर भर्ती की जा रही है उनसे संबंधित है, वो है भाग ब। भाग ब चालीस अंक का है, अंक भार कम हो सकता है, लेकिन इस प्रतियोगी परीक्षा में कौन भर्ती होगा, किसको नियुक्ति मिलेगी, किसका चयन होगा और किसका नहीं होगा, ये तय करने वाला जो भाग है वो है भाग ब। इसमें मुख्य रूप से तीन चीज़ें दी गई है। एक तो राजस्थान नगरपालिका एक्ट 2009 की कुछ सत्रह इसमें अध्याय है नगरपालिका एक्ट में, उसमें से नौ अध्याय आपके सिलेबस में शामिल किए गए हैं और उन नौ अध्यायों में क्या प्रावधान किए गए हैं, कौन कौन सी धारा में क्या क्या चीज़ दी गई है, ये आपको पढ़ना है। इसके अलावा राजस्थान नगरपालिका के कुछ नियम हैं जो नगरपालिका अधिनियम के अंतर्गत दी गई शक्तियों का प्रयोग करते हुए राज्य सरकार द्वारा बनाए गए। उन नियमों के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आपको पढ़नी है। तीन प्रकार के नियम है, क्रय एवं अनुबंध नियम उन्नीस सौ चौहत्तर, कार्य संचालन नियम 2009 और समितियों के कार्य एवं शक्ति नियम 2009। इसके अलावा एक चीज आपको तीसरी और पढ़नी है इस भाग में, वो है कि आपको केंद्र एवं राज्य सरकार की आठ योजनाएं वो भी आपके सिलेबस में शामिल की गई है। उन आठ योजनाओं को भी मुख्य, इन योजना की शुरुआत कब हुई, इनकी पात्रता क्या है, कौन कौन इनका लाभ ले सकता है और लाभ लेने का तरीका क्या है, ये सारी चीज़ें इन योजनाओं में दी गई हैं, वो सभी आपका अध्ययन करना है। तो हम इस पेपर की तैयारी में जो भाग ब है वो आपको पूरा ONLINE SARTHI के यूट्यूब चैनल पे आपको फ्री में पढ़ाएंगे। ये जो एक्ट है नगर पालिका नियम है और केंद्र एवं राज्य सरकार की जो आठ योजनाएं हैं, इन सभी का अध्ययन हम इस तरीके से करवाएंगे कि आप एक सरल रूप में बिना किसी लीगल भाषा में उलझे हुए, क्या होता है कि नगर पालिका एक्ट है 2009 का और ये तीन नियम है, इनकी भाषा काफ़ी कलिष्ठ होती है और विद्यार्थियों को समझने में कई बार दिक्कत आती है। तो हम ये प्रयास करेंगे कि इनकी सरल भाषा में किस तरीके से ये कंटेंट आप तक पहुंचाया जाए ताकि आप इस कंटेंट को अच्छे से तैयार करके और इस भर्ती परीक्षा में अपना अच्छे से अच्छा प्रदर्शन कर सकें। तो मैं फिर से आपसे निवेदन कर रहा हूं कि अगर आप हमारे साथ हमारा सहयोग लेके इस भर्ती परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसको ज़रूर ज्वाइन करें और इसमें नियमित रूप से इसको विजिट करते रहें, देखते रहें, ताकि कोई भी जानकारी जो हम EO RO भर्ती परीक्षा से संबंधित इस टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर रहे हैं वो आपसे मिस नहीं हो और आपकी तैयारी और ज़्यादा अच्छे से अच्छे हो। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा और इसमें मैंने जो जानकारी आपको दी है वो आपके लिए सहायक सिद्ध होगी, ऐसा मेरा विश्वास है। आप अपना स्नेह और विश्वास इसी प्रकार हमारे ऊपर बनाए रखिए। Thank you so much.